Hello everyone and welcome to OnlyIAS. Current affairs revision series में Science and Technology का ये तीसरा लेक्चर है। इस लेक्चर में हम जुलाई मंथ के सभी रिलेटेड Current Affairs को कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप UPSC या किसी भी State PCS exam के लिए थोड़ा भी सीरियस हैं तो आप हमारे Telegram Channel OnlyIAS Nothing Else को जरूर से ज्वाइन कीजिए। तो बिना देरी किए हुए चलिए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की।
इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल इसरो के पोयम प्लेटफॉर्म के बारे में है। इसरो ने अभी हाल ही में अपना C fifty three P S L V का मिशन लॉन्च किया। इस मिशन ने सिंगापुर के तीन सैटेलाइट्स को ऑर्बिट में प्लेस किया। पैरेलली इसरो ने इसी सैटेलाइट लॉन्च के साथ ही P S L V orbital experimental module यानी कि पोयम को भी सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया। अभी पोयम क्या है? एक रॉकेट गया P S L V C fifty three, इसने सिंगापुर के तीन सैटेलाइट्स को ऑर्बिट में प्लेस किया और पोयम को भी लॉन्च कर दिया। यहां पे पोयम क्या है ये समझने वाली बात है, इसे आसान भाषा में समझेंगे तो ज्यादा क्लियर हो जाएगा। समझिए, पीएसएलवी हमारा एक रॉकेट है। रॉकेट का काम होता है सैटेलाइट को अर्थ के ऑर्बिट में ले जाके प्लेस कर देना। उसके बाद सैटेलाइट धरती के चक्कर लगाने लगेगी और हमें इंफॉर्मेशन कन्वे करेगी, सारा काम करेगी। अब यहां से पीएसएलवी इसे ऑर्बिट में लेकर गया। पीएसएलवी में टोटल चार स्टेज होते हैं। चारों स्टेजेस को यहां इस इमेज में पोर्ट्रे किया गया है। यहां तक है पहला स्टेज, ये है दूसरा स्टेज, ये तीसरा स्टेज है और यहां पर ये जो हिस्सा देख रहे हो आप ये चौथा स्टेज है। जो तीन स्टेज होते हैं इन्हें स्पेंट स्टेज कहा जाता है, मतलब कि ये तीनों ही स्टेज एटमॉस्फेयर में अपना फ्यूल बर्न करके रॉकेट को उड़ा देते हैं और इसके बाद ये तीनों स्टेज बारी-बारी से अलग होकर समंदर में गिर जाते हैं, मतलब इनका काम हो गया खत्म। ये जो चौथा स्टेज है, स्टेज फोर, ये इस रॉकेट का लेकर जाएगा सैटेलाइट को स्पेस में और वहां पे ले जाकर इसको इसके ऑर्बिट में सेटल कर देगा। इतना मामला क्लियर हो गया। अब देखिए इन जनरल क्या होता है कि एक बार जो सैटेलाइट है वो ऑर्बिट में प्लेस हो गई तो चौथे स्टेज का काम खत्म हो गया, लेकिन चूंकि ये स्पेस में चला गया, ऑर्बिट में पहुंच गया, तो ये वापस से धरती पे तो आ नहीं पाएगा, समंदर में गिरेगा नहीं। ये उसी ऑर्बिट में सैटेलाइट को प्लेस करने के बाद धरती के चारों ओर चक्कर लगाना शुरू कर देगा। लेकिन इसका काम क्या है? कोई काम नहीं है, क्योंकि इसका काम था सैटेलाइट को ऑर्बिट में प्लेस करना और ये इसने कर दिया। अब ये बेकार हो गया, ये बन गया स्पेस जंक या फिर स्पेस कचरा। काफी लंबे समय से हम कोशिश कर रहे थे कि अगर जो चौथा स्टेज है वो स्पेस में पहुंच गया, ऑर्बिट में चक्कर लगाने लग गया, तो आखिर ये कचरा क्यों बना रह जाए, हम इसका इस्तेमाल क्यों नहीं कर लेते। हमने अभी वही प्लान किया है कि जो चौथा स्टेज है पीएसएलवी का, हम इसमें कुछ इक्विपमेंट इंस्टॉल करेंगे, इसमें लिथियम आयन बैटरी लगा देंगे, थोड़ा सोलर पैनल लगा देंगे और इसे एक स्टेबलाइज्ड मॉड्यूल की तरह इस्तेमाल करेंगे एक्सपेरिमेंटल पर्पस से, जो कि ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है। सैटेलाइट अपना काम करे और चौथे स्टेज से हम थोड़ा बहुत काम ले लेंगे। यही है पोयम, जहां पे हम पीएसएलवी के चौथे स्टेज को एक्सपेरिमेंटल पर्पस से इस्तेमाल करेंगे, बजाय इसके कि हम इसे स्पेस कचरा बना दें। मुझे उम्मीद है कि इतने आसान तरीके से समझने के बाद तो आपको क्लियर हो ही गया है। अब क्या है पीएसएलवी का ये पोयम, आपको समझ में आ गया। पोयम एक प्लेटफॉर्म है जो इन ऑर्बिट एक्सपेरिमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा।
ये फाइनल पार्ट होता है रॉकेट का, पीएसएलवी का, जो इन जनरल डिस्कार्ड कर दिया जाता था, बेकार हो जाता था, लेकिन अब हम इसका इस्तेमाल करेंगे, इसे अब हम बेकार कचरे के तौर पे नहीं छोड़ेंगे। पीएसएलवी सी फिफ्टी थ्री ये एक चार स्टेज का रॉकेट रहा। चार स्टेज का पीएसएलवी होता है। इसमें जो फाइनल स्टेज होता है, चौथा स्टेज, उसे हम कहते हैं पीएस फोर। एक बार सैटेलाइट को ऑर्बिट में प्लेस करने के बाद ये स्पेस जंक बन जाता है, कचरा बन जाता है। लेकिन यहाँ पे सी फिफ्टी थ्री मिशन में हमने इसे स्टेबलाइज प्लेटफॉर्म के तौर पे इस्तेमाल किया एक्सपेरिमेंटल पर्पज से। ऐसा पहली बार हुआ है जब हमने पी एस फोर स्टेज का इस्तेमाल किया है एक स्टेबलाइज प्लेटफॉर्म के तौर पे। इसकी कोशिश हमने 2019 में की थी, शुरुआत वहीं से हो गई थी। पोएम किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाएगा, कैसे ये अलाइव रहेगा, स्टेबल रहेगा ऑर्बिट में और काम करेगा। जो पोएम है इसके पास होगा एक एनजीसी सिस्टम, यानी कि navigation guidance and control system, जिसके माध्यम से जो चौथा स्टेज है हम उसे इस्तेमाल करेंगे, पी एस फोर को हम कंट्रोल करेंगे। फर्दर स्पेसिफाइड एक्यूरेसी के साथ इसे हम स्टेबलाइज कर लेंगे ऑर्बिट में। पोएम जो है उसमें होंगे कुछ सोलर पैनल्स और एक लिथियम आयन बैटरी। इसके पहले जो हमने 2019 में एक्सपेरिमेंट किया था उसमें हमने सोलर पैनल्स नहीं लगाए थे, केवल लिथियम आयन बैटरी लगाकर ही इस्तेमाल करने की कोशिश की थी। इसमें चार सन सेंसर्स भी होंगे, मैग्नेटोमीटर होगा, गाइड्स होंगे और ये नाविक की मदद से अपना काम करेंगे, जो हमारा नेविगेशन सिस्टम है, सात सैटेलाइट का कॉन्स्टेलेशन है। इसरो ने P S four rocket junk को इसके पहले भी इस्तेमाल करने का प्रयास किया। 2019 में P S L V C fifty four mission के दौरान ये कोशिश की गई थी, जिसके माध्यम से हमने माइक्रोसैट आर और कलाम सैट वी टू को डेजिग्नेटेड ऑर्बिट में पहुंचा दिया था। उसके बाद हमने इसे ऑर्बिटल प्लेटफॉर्म के तौर पे एक्सपेरिमेंटल तौर पे इस्तेमाल किया था कि जो चौथा हिस्सा है हम उसे नुकसान में ना ले जाएं, जंक ना बनाएं, बल्कि हम उसे इस्तेमाल कर लें। तो ये तो पूरा मामला पोएम का हो गया। उम्मीद है आपने इसको समझ लिया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल क्लोफाजिमाइन के बारे में है। क्लोफाजिमाइन एक बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है जिसका इस्तेमाल हम करते हैं लेप्रोसी, यानी कि जो कुष्ठ रोग है, जिसे आप आम बोलचाल की भाषा में कोढ़ कह दिया करते हैं, उसके इलाज के लिए। इसकी काफी लंबे समय से कमी है इंडियन मार्केट में, कई सारे महीनों से ये दवा अच्छे से मिल नहीं रही है और अभी तो ये हालत हो गई है कि पिछले तीन महीनों से ये पूरी तरीके से मार्केट में बंद हो गई है, मिल ही नहीं पा रही है। इस क्राइसिस से जो लेप्रोसी के जो भी लोग हैं उन्हें इलाज मिलने में काफी दिक्कत हो रही है। क्लोफेजिमाइन की बात करें तो ये तीन एसेंशियल ड्रग्स में से, यानी कि दवाओं में से एक है। मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट जब किया जाता है मल्टी बैक्टीरियल मल्टी बैसिलरी लेप्रोसी के लिए, तो वहां पे तीन दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं, जिनमें एक होता है क्लोफाजिमाइन, दूसरा है रिफैम्पिसिन और तीसरा है डैप्सोन। तो इसमें ये वाला मिल नहीं रहा है, तो फिर इलाज कैसे हो पाएगा? देखिए, इसका इस्तेमाल ना केवल लेप्रोसी को क्योर करने के लिए किया जाता है, बल्कि वो बहुत तेजी से फैले ना, उसको रोकने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो क्लोफाजिमाइन है इसका इस्तेमाल ना केवल लेप्रोसी के लिए किया जाता है, बल्कि इसका इस्तेमाल टीबी के इलाज में भी किया जाता है। क्लोफाजिमाइन को मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ट्यूबरकुलोसिस, जब टीबी में कई सारी दवाएं काम करना बंद कर देती हैं तब क्लोफाजिमाइन का इस्तेमाल किया जाता है और इसे डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंड भी किया है। जो एन एल ई पी है, नेशनल लेप्रोसी इरेडिकेशन प्रोग्राम है, उसमें गवर्नमेंट ने यह कहा है कि 12 महीनों के लिए जो मल्टी बैक्टीरिया, मल्टी बैसिलरी लेप्रोसी होती है उसके केसेस में हम क्लोफाजिमाइन का इस्तेमाल करेंगे। कुल मिला के एक बहुत ही इसेंशियल, बहुत ही जरूरी दवा है जिसकी इंडियन मार्केट में कमी है and that is the reason कि ये न्यूज में आ गया है। लेप्रोसी की बात करें तो इसे हैंसन्स डिसीज भी कहा जाता है। क्रॉनिक है, प्रोग्रेसिव बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, मतलब एक बार हो गया तो ये बढ़ता रहता है, फैलता रहता है और बॉडी के कई सारे हिस्सों को अपने कब्जे में ले लेता है। इसे एक बैक्टीरिया कॉज करता है जिसे कहा जाता है माइकोबैक्टीरियम लेप्राई। ये कॉज करता है लेप्रोसी को। जो लेप्रोसी होती है इसमें शरीर के कौन से हिस्से प्रभावित होते हैं? प्रभावित होता है skin, peripheral nerves, upper respiratory tract और जो नोज की लाइनिंग होती है वो। ट्रांसमिशन कैसे फैलता कैसे है? एयरबॉर्न ड्रॉपलेट्स होते हैं। जिस भी व्यक्ति को लेप्रोसी हुई है, अगर उसकी बॉडीली फ्लूइड्स किसी अन्य व्यक्ति के कांटेक्ट में आ जाएं तो उसे भी लेप्रोसी होने का खतरा रहता है। सिम्टम्स में बॉडी पर रेड पैचेस का आना, स्किन पर घावों का हो जाना, हाथ पांव का सुन्न हो जाना, पैरों के नीचे अल्सर्स यानी कि फोड़ों का हो जाना, मसल का वीक होना और तेजी से वेट का कम होना, ये लेप्रोसी के सिम्टम्स होते हैं।
स्पेस टूरिज्म को लेकर एक आर्टिकल न्यूज़ में रहा। स्पेस टूरिज्म में असल में हाल में बहुत ग्रोथ देखी गई है, क्योंकि कई सारे प्राइवेट प्लेयर्स स्पेसिफिकली यूएस से या यूके से, यूरोप से आके आगे आए हैं। स्पेस एक्स की बात कर लें, ब्लू ओरिजिन की बात कर लें, वर्जिन गैलेक्टिक की बात, बात कर लें, इन्होंने स्पेस Technology में काफ़ी काम किया और ये बहुत ही सस्ते दरों पर अब शिप्स को स्पेस तक ले जा सकते हैं अपने स्पेस क्राफ्ट्स को। तो अब हाल ही में वर्जिन गैलेक्टिक का एक शिप स्पेस में गया था, जहां उनके जो ओनर है वो और कुछ लोग ट्रैवल करने गए थे स्पेस में, फिर वापस आ गए थे। उसके बाद ये बात की जा रही है अब लगातार सैटेलाइट लॉन्च बढ़ रहे हैं और स्पेस टूरिज्म अब बढ़ेगा, तो रिसर्चर्स को लग रहा है कि इसकी वजह से सूट इमिशंस होंगे इन रॉकेट लॉन्चेस से, जिससे कि बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट को खतरा पहुंचेगा। और जो हमारा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हमने जो अभी तक प्रोग्रेस की है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हमने क्या प्रोग्रेस की है, इकलौती एक तरह से कही जाती है ऐसी ग्लोबल ट्रीटी है जो सक्सेसफुल रही है। दुनिया भर के देशों ने मिलकर कहा था कि ओजोन को कंट्रोल करना पड़ेगा, ओजोन जो डिफ्लेक्शन आसमान में हो रहा था, ओजोन जो कम हो रहा था, उसको कंट्रोल करने के लिए ग्लोबल ट्रीटी हुई ट्रीटी हुई थी और ये ग्लोबल ट्रीटी काफ़ी सक्सेसफुल हुई थी। 1987 की ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की ट्रीटी थी to to protect earth's ozone layer. और जो 100 ऐसे ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस थे ओडीएस, उनको बंद करने की बात हुई और काफ़ी सक्सेसफुली स्टेप वाइज मैनर में कई सारी ऐसी ओडीएस चीज़ों को बैन किया गया और बंद किया गया इनका प्रोडक्शन, जिससे हम देख रहे हैं कि अभी ओजोन की स्थिति थोड़ी सुधर रही है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का कहना है कि अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो अभी हम और ज़्यादा बुरी स्थिति में होते, 10 गुना ज़्यादा बुरा हाल होता ओजोन डिप्लीशन का 2050 तक जहां हम अभी हैं उसके मुकाबले। इससे होता क्या, यूवी रेज ज़्यादा आती हैं, लोगों में कैंसर होता है और तबाही फैलती है। अब हमें पता ये लग रहा है कि ये जो स्पेस टूरिज्म बढ़ता दिख रहा है, स्पेस पार्टीज आगे ऊपर जा रही है, इससे और ज़्यादा खतरा उत्पन्न होगा इन चीज़ों का, ओजोन डिप्लीशन का, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन का। इसके अलावा पता है कि जितनी ज़्यादा लॉन्चेस अंतरिक्ष में होंगी उतना ज़्यादा स्पेस डेब्री क्रिएट होगा।
स्पेस डेब्री ऐसे क्रिएट होता है कि वो अंतरिक्ष में जाती हैं, कुछ ना कुछ उनके कंपोनेंट छूटते हैं, सैटेलाइट्स अगर कुछ काम करना बंद कर दे या ख़राब हो जाए या टाइम पूरा हो जाए, छोटी छोटी फाइट लाइट्स जो सैटेलाइट्स हैं, एक छोटी सी क्यूब सेट जैसी छोटी सी उपकरण भी अगर अंतरिक्ष में जाता है तो वो बहुत बड़े लेवल पे खतरा बन सकता है, स्पेस में पॉल्यूशन फैला सकता है। इस चक्कर में हमें ध्यान रखना होगा कि हम टूरिज्म को कितना कंट्रोल कर पा रहे हैं।
Next article sodium ion batteries के बारे में है। साइंटिस्ट ने भी हाल ही में बहुत कम कीमत वाली और बहुत तेजी से चार्ज होने वाली सोडियम आयन बेस्ड बैटरीज को और सुपर कैपेसिटेटर्स को तैयार किया है और उन्हें ई साइकिल्स में इंटीग्रेट करके उसका इस्तेमाल करने का प्रयास किया है। अगर ये बहुत अच्छी तरीके से कमर्शलाइज हो जाए तो इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। ई साइकिल जो है उसकी कॉस्टिंग काफ़ी कम हो जाएगी और ये पूरा जो सेगमेंट है इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। कैसे होगा? देखिए, अभी तक जो हम बैटरी इस्तेमाल करते हैं that is lithium ion battery. Lithium ion battery के साथ दिक्कत क्या है कि लिथियम बहुत बड़ी मात्रा में हमारे एनवायरनमेंट में पाया नहीं जाता है, इसलिए ये एक रेयर अर्थ मेटल माना जाता है, एक रेयर मेटल है, आसानी से नहीं मिलता, इसलिए इन बैटरीज की कॉस्ट भी ज़्यादा होती है। वहीं कंपेरेटिवली सोडियम आसानी से मिल जाता है। तो सोडियम एक सोडियम आयन बैटरी एक सेकेंडरी बैटरी है, मतलब आप उसे चार्ज कर सकते हो। ये सोडियम आयंस के मूवमेंट पे वर्क करता है जो पॉजिटिव और निगेटिव इलेक्ट्रोड्स के बीच में ट्रेवल करते हैं। बिल्कुल वैसे ही काम करता है जिससे लिथियम आयन बैटरी काम करती है, कुछ खास इसमें अलग नहीं है। सोडियम आयन बैटरीज जो हैं, अगर इन्हें कमर्शियली इस्तेमाल किया जाए तो ये लिथियम आयन बैटरीज की जगह ले सकती हैं। इनके कई सारे फायदे हैं। सबसे बड़ा फायदा ये कि लिथियम की तुलना में सोडियम हमें आसानी से मिल जाता है। ये सातवां सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला मेटल है, जबकि लिथियम बहुत कम मिलता है। ये लिथियम से 1200 गुना ज़्यादा उपलब्ध है धरती पर, मतलब इसके माध्यम से हम सस्ती बैटरीज बना सकते हैं, cheaper than lithium. Sodium ion batteries की परफॉर्मेंस अच्छी है, वो अलग-अलग टेम्परेचर में भी काम कर सकते हैं, नॉन फ्लेमेबल है, तो इन्हें आसानी से स्टोर किया जा सकता है। वैसे तो देखिए जो लिथियम होता है वो सोडियम की तुलना में हल्का होता है। सोडियम जो है वो लिथियम से 3 गुना ज़्यादा भारी होता है, लेकिन सोडियम आयन बैटरीज जो अभी डेवलप की जा रही हैं वो लिथियम आयन बैटरीज की तुलना में हल्की हैं, because it's about the structure कि आपने बैटरी को कैसे तैयार किया है। तो ये भी इसका एक प्रॉफिट है। तो हो सकता है आने वाले समय में आपको खूब सारी सोडियम आयन बैटरीज दिखें जो कंपेरेटिवली सस्ती हों, और इससे जो पूरा हमारा ई व्हीकल का मार्केट है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा तेजी आने की संभावना है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मानगढ़ हिलॉक के बारे में है। हिलॉक का मतलब होता है छोटी पहाड़ी। हाल ही में नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी के जो चेयरपर्सन उन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट की मिनिस्टर ऑफ कल्चर को, और ये कहा कि जो मानगढ़ हिलॉक है राजस्थान का, उसे हम monument of national importance declare कर रहे हैं। बढ़िया बात है। मानगढ़ हिलॉक कहाँ पे है? ये जो बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का, वहाँ पे लोकेटेड है। अरावली माउंटेन्स जो है राजस्थान गुजरात के बॉर्डर पे, वहाँ पर इसकी लोकेशन है। ट्राइबल अपराइजिंग की ये लोकेशन है जहाँ पर 1500 भील ट्राइबल फ्रीडम फाइटर्स को जान से मार दिया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा 1913 में। इतनी बड़ी संख्या में मैसेकर किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, and that is the reason कि इसे आदिवासी जलियांवाला बाग भी कहा जाता है।
क्या हुआ था मानगढ़ हिलॉक पे? गोविंद गुरु जी एक बहुत ही प्रोमिनेंट सोशल रिफॉर्मर थे at that time. Dayanand Saraswati ji से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे। उन्होंने उन्हीं से प्रभावित होकर भगत मूवमेंट शुरू किया था भील ट्राइब्स के लोगों के लिए, जहां पे उन्होंने उनसे कहा कि आप वेजिटेरियन अपनाइए और किसी प्रकार के इंटॉक्सिकेंट से, शराब से दूर रहिए। मूवमेंट धीमे धीमे पॉलिटिकल हो गया। ब्रिटिशर्स की जो ऑपरेसिव पॉलिसीज थी उनके खिलाफ भी इस मूवमेंट ने काम करना शुरू किया। फर्दर जो फोर्स लेबर किया जा रहा था कई सारे प्रिंसली स्टेट्स के द्वारा, उसके खिलाफ भी बातें हुई। जो टैक्सेस वो अपोज किए जा रहे थे उसका भी विरोध किया गया। जो प्रिंसली स्टेट्स थे जैसे कि बंसवारा, संतरामपुर, डूंगरपुर और कुशलगढ़, उनके खिलाफ भी ये जो पूरा मूवमेंट था ये उठने लगा। इस ट्राइबल रिवोल्ट से ब्रिटिशर्स और princely states. Article Epstein Barr virus के बारे में है। साइंटिस्ट को अभी हाल ही में cancer causing virus Epstein Barr virus के बारे में कुछ एडिशनल जानकारी मिली है। उन्हें अभी पता चल चुका है कि ये जो वायरस है ये हमारे न्यूरोनल सेल्स को प्रभावित कर सकता है। फर्दर ये बायोमोलिक्यूल्स जो हमारी बॉडी में पाए जाते हैं उनमें चेंजेस भी ला सकता है। न्यूरोनल सेल्स क्या होती हैं? न्यूरोनल सेल्स ऐसी सेल्स होती हैं जो हमारी बॉडी में मैसेजेस को कन्वे करने का काम करती हैं। ये हमारे बॉडी पार्ट से मैसेजेस को ब्रेन्स तक भेजती हैं और वहाँ के मैसेजेस को बॉडी पार्ट तक पहुँचाती हैं। ये फंडामेंटल फंक्शन होता है न्यूरोनल सेल्स का, मतलब ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। फर्दर बायोमोलिक्यूल्स, हमारी बॉडी में कई सारे बायोमोलिक्यूल्स पाए जाते हैं। ये बायोमोलिक्यूल्स बिल्डिंग ब्लॉक्स माने जाते हैं जो बेसिक फंक्शन परफॉर्म करने में हमारी बॉडी को मदद देते हैं, जैसे कि फैटी एसिड, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स। इन्हें आप बायोमोलिक्यूल बोल सकते हैं। तो ये तो मतलब हो गया ये जो न्यूरोनल सेल्स हैं और बायोमोलिक्यूल्स हैं, और ये जो एप्स्टीन बार वायरस है ये दोनों को ही प्रभावित कर सकता है। ई बी डब्ल्यू वायरस ये लगभग हर इंसान में पाया जाता है, लेकिन नुकसानदेह नहीं होता। कई बार ऐसा होता है कि ये रीएक्टिवेट हो जाता है, और जब रीएक्टिवेट हो जाता है तभी कुछ रीएक्टिवेशन के कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए कोई इम्यूनोलॉजिकल स्ट्रेस आ गया या जो इम्यून सिस्टम है वो कमज़ोर हो गया, तब कई सारे वायरस रीएक्टिवेट होते हैं। उनमें से ही एक होता है एप्स्टीन बार वायरस, और जब ये रीएक्टिवेट होता है तब कई तरीके के कॉम्प्लिकेशंस कॉज करना शुरू कर देता है हमारी बॉडी में, जैसे कि ब्लड कैंसर, जिसे बर्किट लिम्फोमा कहा जाता है, और कई बार ये स्टमक कैंसर भी कॉज करता है। मतलब ये लगभग हर व्यक्ति में पाया जाता है, लेकिन अगर ये एक्टिवेट नहीं हुआ तो नुकसानदेह नहीं है। एक्टिवेट होने के बाद ये कैंसर कॉज करना शुरू कर देता है। शुरुआती स्टडी में ये पाया गया कि जो ई बी डब्ल्यू है वो न्यूरो डीजेनरेटिव डिसीज में भी इन्वॉल्व रहा है। अब न्यूरो डीजेनरेटिव डिसीज क्या है जिसको कॉज करता है एप्स्टीन बार वायरस? ये ऐसी डिसीज होती है जिसमें सेंट्रल नर्वस सिस्टम की सेल्स या तो कमजोर पड़ जाती हैं या मर जाती हैं।
हालांकि ये वायरस हमारे ब्रेन की सेल्स को भी अफेक्ट कर सकता है और कई बार उसे मैनिपुलेट भी कर सकता है, लेकिन ये कितना और कैसे कर सकता है ये अभी तक अनएक्सप्लोर्ड है, हमें कुछ खास जानकारी इसके बारे में नहीं है। हाल फिलहाल की फाइंडिंग क्या रही जिस पर हम ये चर्चा कर रहे हैं? हाल फिलहाल की फाइंडिंग वही है कि ये न्यूरोनल सेल्स और हमारी बॉडी में जो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं उनमें बदलाव लाने की क्षमता रखता है, जिससे नुकसान हो सकता है हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को और इससे ब्रेन कैंसर भी हो सकता है। सिग्निफिकेंट क्या है इस फाइंडिंग के बारे में? रिसर्च वर्क से हमें काफ़ी मदद मिल जाएगी। जो E B V mediated biomolecular changes हमारी बॉडी में होते हैं हम उसे बेहतर तरीके से समझ पाएंगे और जो नर्वस सिस्टम की डिसीज होती हैं हमें उनके बारे में अच्छी जानकारी मिल जाएगी। ये तो फ़ायदा हो जाएगा ये जो स्टडी हाल फिलहाल में आई है उसकी मदद से। हमारा next article Marburg virus disease के बारे में है। घाना में फॉर द फर्स्ट टाइम इस डिसीज को डिटेक्ट किया गया है, उसके बाद ये ग्लोबली न्यूज़ में आ गई है। आगे बढ़ने से पहले घाना की लोकेशन देखिए। घाना एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है। ये अफ्रीका का मैप है, ये इसका वेस्टर्न पार्ट है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा Benin, then Togo, then Ghana. Benin, Togo, Ghana बिल्कुल आसपास में है। आसपास के कई सारे अन्य देशों को भी आप देख सकते हैं, जैसे इसके नॉर्थ में बुर्किना फासो है, यहाँ पे कोट डिआइवर है, इस तरफ आपको नाइजीरिया दिख रहा है। तो आसपास कई सारे देश हैं वेस्ट अफ्रीका में। तो घाना की लोकेशन आपने देख ली जहाँ पर इस डिसीज़ को पहली बार डिटेक्ट किया गया है। मार्बर्ग वायरस डिसीज़ काफ़ी सीवियर डिसीज़ है जो ह्यूमंस में होती है, जिसे मार्बर्ग, मार्बर्ग, मार्बर्ग वायरस यानी कि M A R V cause करता है। ये वायरस उसी फैमिली से बिलोंग करता है जिस फैमिली से इबोला वायरस बिलोंग करता है। स्वाभाविक सी बात है, ये खतरनाक होगा। हिस्ट्री की बात करें तो इसे मार्बर्ग नाम क्यों दिया गया है? उन्नीस सौ सड़सठ में, 1967 में जर्मनी के मार्बर्ग में पहली बार इस डिसीज को डिटेक्ट किया गया and that was the reason कि उसी सिटी के नाम पर इस बीमारी का नाम रख दिया गया। इसके अलावा ये फ्रैंकफर्ट और सर्बिया के बेलग्रेड में भी देखा गया। वेक्टर्स की बात करें तो फ्रूट बैट्स, जिससे हमने देखा कि कोविड कोरोना वायरस भी फैला हुआ था, वो इसके कैरियर होते हैं। ये टिपिकली ह्यूमंस को इन्फेक्ट कर देता है। जैसे ये जो बैट्स होते हैं ये माइंस या केव्स में रहते हैं और वहाँ पे अगर इंसान जाते हैं किसी पर्पज़ से, माइनिंग के पर्पज़ से, एक्सप्लोरेशन के पर्पज़ से, और वो इन बैट्स के कॉन्टैक्ट में आ गए तो ये वायरस इंसानों तक आ जाता है और उसके बाद ये इंसानों से इंसानों में भी फैल जाता है। ब्लड, कोई अदर सिक्रेशन या ऑर्गन या बॉडली फ्लूइड अगर एक इंसान का दूसरे इंसान के कॉन्टैक्ट में आता है जो ऑलरेडी इन्फेक्टेड है तो ये बीमारी दूसरे व्यक्ति तक पहुंच जाएगी। या कोई भी सरफेस या मटेरियल जो व्यक्ति इन्फेक्टेड है उसने छुआ है और वो दूसरे व्यक्ति के कॉन्टैक्ट में आता है तो भी ये बीमारी फैल सकती है। एक बार ये वायरस किसी व्यक्ति के शरीर में चला गया तो दो से तीन हफ्ते का, दो दिन से तीन हफ्ते का समय लगता है ये बॉडी में खुद को एक्टिवेट करने का, इतना टाइम लेता है। सिम्टम्स की बात करें, बहुत तेज बुखार, सिर दर्द, बीमारी फैलना, मसल्स में पेन होना, ये कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो मार्बर्ग वायरस डिसीज में देखे जाते हैं।
फर्टिलिटी रेट खतरनाक है, ये बीमारी बहुत हार्मफुल डेडली है। जो भी आउटब्रेक्स अभी तक दुनिया में हुए हैं उसमें 24% से 88% तक फर्टिलिटी रेट रहा है। फर्टिलिटी रेट अगर ज़्यादा है मतलब जान का खतरा 88% यू कैन अंडरस्टैंड कि जिसको भी हो रहा है वो मर जा रहा है। कोई स्पेसिफिक वैक्सीन या एंटीवायरल ट्रीटमेंट इसके लिए नहीं है। जो सिम्टम्स हैं उन्हें ही ट्रीट किया जाता है, पेशेंट को रिहाइड्रेट रखा जाता है कि जो बॉडी है वो खुद ही इस बीमारी को ठीक कर ले। आर्टिकल मल्टीपल स्क्लेरोसिस के बारे में है। मल्टीपल स्क्लेरोसिस, इसके बारे में न्यूज़ क्या है? Indian Council of Medical Research यानी कि आईसीएमआर ने अभी हाल ही में एक रजिस्ट्री तैयार की है, National Registry of Multiple Sclerosis, MS short में। इसमें ना केवल जो इंडियन मल्टीपल स्क्लेरोसिस एक बीमारी होती है इसका डेटा होगा हमारे पास, बल्कि अलाइड डीमिलिनेटिंग जो प्रॉब्लम्स होती हैं, बीमारियां होती हैं, डिसऑर्डर्स होते हैं, हम उनका भी डेटा तैयार करेंगे। और जो डेटाबेस तैयार होगा उसे I M R I M S R N कहा गया है, यानी कि Indian Multiple Sclerosis and Allied Demyelinating Disorder Registry and Research Network, ये इसका नाम है। अब काइंड ऑफ रजिस्ट्री है, तो रजिस्ट्री में क्या होता है? डेटाबेस होता है। ये जो रजिस्ट्री होगी इसमें आपको बहुत सारी जानकारियां मिल जाएंगी, पूरा डेटा होगा, स्टोरेज, कौन से ऐसे पेशेंट्स हैं, उनमें कितना सुधार हुआ, क्या आउटकम्स रहे, कैसे उसे मैनेज किया गया, इन सभी चीज़ों का डेटा आपको इस रजिस्ट्री में मिल जाएगा। चलिए ठीक है, एक रजिस्ट्री बनाई गई, उस रजिस्ट्री में हमें इस बीमारी का प्रॉपर डेटा मिल जाएगा, ये बात तो समझ में आ गई। लेकिन ये बीमारी है क्या? मल्टीपल स्क्लेरोसिस। आपको पता है हमारी बॉडी में नर्वस सिस्टम का एक जाल होता है, बहुत सारी नसें, बहुत सारे नर्व्स। ये नर्व्स कंट्रोल होते हैं दो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, एक ब्रेन से और दूसरा हमारे स्पाइनल कॉर्ड से। ये जो नर्वस सिस्टम है ये हमें मूवमेंट देता है। आप अपने हाथों को, पैरों को, अपने सिर को हिला पाते हैं, उसे मोड़ पाते हैं because of this nervous system. जो नर्व का एक फाइबर होता है, उस फाइबर के ऊपर एक लेयर होती है। ये जो लेयर होती है ये एक सब्सटेंस की बनी होती है जिसे मेलिन कहा जाता है। आप देख रहे हैं इस इमेज को ध्यान से देखिए, ये एक नर्व का फाइबर है और इसके ऊपर एक मेलिन की लेयर है। होता क्या है इस बीमारी में, मल्टीपल स्क्लेरोसिस में, ये जो लेयर है मेलिन की, ये डिस्टॉर्ट होने लगती है, ये टूटने लगती है। और जब ये लेयर यूं ऐसे टूटने लगती है तो आपको पता है कि आपका नर्वस सिस्टम अगर डिस्टॉर्ट हो गया तो आप मूव नहीं कर पाएंगे, पैरालिसिस हो सकता है या कई प्रकार की अन्य समस्याएं पैदा हो जाएंगी। तो हमारे नर्व्स का जो नर्व फाइबर होता है, इसके ऊपर जो मेलिन की ये लेयर होती है, इसका डिस्टॉर्ट हो जाना, इसका हट जाना, टूट जाना, इसे ही डीमिलिनेटिंग कहा जाता है। इसी प्रक्रिया को जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं, ऐसी कई सारी बीमारियां हो जाती हैं जब ये प्रक्रिया हो जाती है। तो अब ऐसा होता क्यों है, मतलब हमारी नर्व फाइबर के ऊपर से मेलिन की लेयर खत्म क्यों होने लग जाती है? ऐसा इसलिए हो सकता है कि हमारा इम्यून सिस्टम अच्छी तरीके से काम ना कर रहा हो और हमारा इम्यून सिस्टम अटैक करना शुरू कर दे हमारे नर्व फाइबर को, ये जो मेलिन की शीटिंग है इसको।
इसके बाद हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड हमारी नर्व्स को अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाता और प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। सिम्टम्स क्या होते हैं एमएस के? विजन लॉस होना, चीज़ों का एक से ज़्यादा दिखना, बहुत तेज पेन होना, फटीग या इम्पेयर्ड कंडीशन, हाथों पैरों का मूवमेंट अच्छी तरीके से ना हो पाना। ये सिम्टम्स, सीवियरिटी और इनका ड्यूरेशन डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। कौन होते हैं प्रभावित? ये ज़्यादातर 20 से 40 साल की उम्र के लोगों को प्रभावित करता है। हालांकि ये बच्चों में और एडोलेसेंट्स में भी हो सकता है। ये काफ़ी रेयर डिसीज़ है, ऐसा नहीं कि हर किसी को होती रहती है, और इंडिया में इसके अकरेंस कम देखे जाते हैं। बाकी वेस्टर्न कंट्रीज में इसका अकरेंस ज़्यादा देखा जाता है, बट ये इंडिया में भी होती है। क्या इसका कोई इलाज है? नहीं, इसका कोई भी इलाज नहीं है। ट्रीटमेंट का सिंपल सा तरीका ये है कि हम हमारे इम्यून सिस्टम को ट्रीट करते हैं ताकि अटैक से उस, जो हमारा नर्वस सिस्टम है उसको हम रिकवर कर सकें और जो डिसीज़ है उसका कोर्स ऑफ एक्शन मॉडिफाई कर सकें और सिम्टम्स को मैनेज कर सकें। So that is the only way. जो रजिस्ट्री है उसके जरिए हमें पेशेंट्स का पूरा डेटा हम अच्छी तरीके से रख पाएंगे, उनका नेचर क्या है बीमारी का और उसमें कैसे सुधार हुआ, इन सभी चीज़ों का डेटा इस रजिस्ट्री में हम तैयार करेंगे। I M S R N ये क्या है? अक्टूबर 2021 में न्यू दिल्ली के एम्स के साथ अटैच करके इस सेंटर को बनाया गया। इस सेंटर का बेसिक काम ये है कि जो मल्टीपल स्क्लेरोसिस ये बीमारी है इसके संबंध में प्रॉपर जो डेटाबेस है उसको कलेक्ट करना और उसका रिसर्च देखना। फर्दर जो डीमिलिनेटिंग डिसऑर्डर कई अन्य प्रकार के होते हैं उनके बारे में भी रिसर्चेस करना। मल्टीपल स्क्लेरोसिस, उम्मीद है आपने समझ लिया। हमारा next article James Webb space telescope के बारे में है। कई सारी पिक्चर्स रिलीज की गई हैं जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा, जिन पिक्चर्स को लेकर सभी लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। और ये जो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है ये अभी तक का बनाया गया सबसे पावरफुल ऑर्बिटल ऑब्जर्वेटरी है। क्या है ये पिक्चर्स और ये जेम्स वेब टेलीस्कोप क्या है? नासा ने हाल ही में डीप फील्ड फोटो एक बहुत ही डिस्टेंट गैलेक्सी की खींची है। इनफैक्ट ये गैलेक्सी क्लस्टर है, नाम दिया गया है स्मैक्स 0723 S M A C S. Galaxy cluster होने का क्या मतलब है? इसमें बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, बहुत दूर से फोटो खींची गई है, ऐसी फोटो है। यहाँ पे जो आपको दिख रहे हैं ना ये गैलेक्सीज हैं, बहुत ही खूबसूरत फोटो है। इन गैलेक्सीज के बारे में, हमारी भी एक गैलेक्सी आकाशगंगा नाम है ना, मिल्की वे, वैसे ये बहुत सारी गैलेक्सीज हैं। इस पिक्चर को क्लिक किया है जेम्स वेब टेलीस्कोप ने। ये तो एक पिक्चर क्लिक की। दूसरा था उन्होंने एक कलेक्शन जो गैलेक्सीज का है उसको क्लिक किया है। इसे भी आप गैलेक्सी क्लस्टर ही कहिए, हालांकि इसमें जैसे इस गैलेक्सी क्लस्टर में तो खूब सारी गैलेक्सीज हैं, न्यूमरस नंबर में है, बट ये जो गैलेक्सी क्लस्टर है इसमें 5 गैलेक्सीज हुआ करती थी, ऐसी मान्यता थी। स्टीफेंस क्विंटेट इस गैलेक्सी क्लस्टर का नाम हुआ करता था। इसे हमने खोजा था 1877 में इस गैलेक्सी क्लस्टर को। अभी तक की अवधारणा ये थी कि इसमें 5 गैलेक्सीज हैं, लेकिन जब हमने फोटो खींची तो पता चला कि केवल 4 ही हैं, 1 2 3 4। 5 दिखती थी क्योंकि एक इसके रिजेम्बलेंस में आ जाती थी, लेकिन एक बहुत नजदीक है। ये सब लगभग 200 लाइट ईयर्स की दूरी पर है, जबकि जो पांचवा वाला है वो महज 40 लाइट ईयर की दूरी पर है। तो वो इस गैलेक्सी क्लस्टर का पार्ट नहीं है, ये चारों एक साथ हैं, वो उनसे बहुत दूर है। तो देखिए पिक्चर खींचने का फायदा मिला। हमें लगता था इसमें 5 गैलेक्सीज हैं, लेकिन अब समझ में आया कि 4 ही हैं, एक तो बहुत दूर है, देखने पे साथ दिखता है बस।
तो ये तो पिक्चर्स आई हैं, इसे खींचा है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने। ये नासा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कैनेडियन स्पेस एजेंसी का कोलैबोरेटिव एफर्ट है। अभी तक का सबसे पावरफुल स्पेस टेलीस्कोप है। ये बहुत ब्रॉड रेंज में इन्वेस्टिगेशन कर सकता है एस्ट्रोनॉमी के फील्ड में, कॉस्मोलॉजी के फील्ड में, और ये एक्सप्लोर कर सकता है, पिक्चर्स क्लिक कर सकता है जो पहली गैलेक्सीज बनी थी हमारे यूनिवर्स में, उनकी डिटेल्ड एटमॉस्फेरिक कैरेक्टराइजेशन कर सकता है हमारे पूरे स्पेस का। इसीलिए इस टेलीस्कोप को टेलीस्कोप दैट एट एस्ट्रोनॉमी भी नाम दिया गया है। मतलब एस्ट्रोनॉमी की इसने दशा और दिशा दोनों बदल दी। ये कहा जाता है कि ये पास्ट में जाके देख सकता है, भूतकाल में जाके देख सकता है। कैसे? यहाँ पे जो गैलेक्सीज हमें इस पिक्चर में दिख रही हैं, इनमें से कई सारी गैलेक्सीज ऐसी हैं जो 30 बिलियन ईयर्स पहले की हैं। 13 बिलियन ईयर्स, 13 नहीं, 13 बिलियन ईयर्स पहले की हैं। आपको पता होगा कि 13.8 बिलियन ईयर्स एगो हुआ था बिग बैंग, और तब पूरा यूनिवर्स बना था, जैसा कि हाइपोथेसिस है। और अगर हम 13 बिलियन ईयर्स एगो की गैलेक्सीज की फोटो खींच रहे हैं, इसका मतलब यह है कि हम पास्ट में जाके फोटो खींच रहे हैं। ऐसा कैसे हो रहा है? क्योंकि हमें किसी चीज की पिक्चर तब मिलेगी जब उसकी लाइट हम तक पहुंचेगी। इस लाइट को ट्रेवल करके आने में हमारे तक 4 बिलियन साल, 6 बिलियन साल, 13 बिलियन साल लग गए हैं। हो सकता है ये गैलेक्सी अभी तक वहां हो भी कि ना हो, हो सकता है वो खत्म हो चुकी हो, हाँ उसकी लाइट हमारे तक अभी आई है। तो एक्चुअली में जो ये पिक्चर्स खींची गई हैं ये बहुत पहले की हैं। इस तरीके से जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है ये पास्ट में जाके पिक्चर्स क्लिक कर रहा है, बहुत पीछे जाके पिक्चर्स क्लिक कर रहा है। और ये भी कहा जाता है कि जो, जो, जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है ये डार्क एज में जो पिक्चर, सिचुएशन थी हमारे यूनिवर्स की उसको भी एक्सप्लोर कर सकता है। अब डार्क एज क्या है? डार्क एज का मतलब यह है, हमें पता है कि हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग बिग बैंग 13.8 बिलियन साल पहले हुआ था। जब बिग बैंग हुआ तो पूरे यूनिवर्स में एक फ्लूइड फैल गया, एक बहुत बड़ा विस्फोट जो एक बहुत ही सेंटर पॉइंट से स्टार्ट हुआ, और एक प्लाज्मा या एक मैटर जो यूनिवर्स में एक्सपेंड हुआ, जो फैलना शुरू होता है, वो अल्ट्रा हॉट था, बहुत ही ज़्यादा डेंस था। फिर धीमे धीमे ये फैलना शुरू होता है और कूल होता जाता है। जब ये बिग बैंग होता है तो उस दौरान जो सिचुएशन थी वो कुछ ऐसी थी, आप इसको देखिए, ये बिल्कुल हॉट प्लाज्मा। इसके बाद ये एक्सपेंड होता है और धीमे धीमे ठंडा होने लगता है, इसका टेम्परेचर गिरता है। एक ऐसी सिचुएशन आती है जब बिल्कुल डार्क मैटर हमारे यूनिवर्स में आ जाता है, उसमें कुछ नहीं होता, केवल डार्क मैटर रहता है, ठीक है। अब ये जो डार्क मैटर है इसका ज-, मतलब बिग बैंग होने के जस्ट एक सेकंड बाद ही ये जो पूरा मैटर है ये लगभग 1 ट्रिलियन माइल्स में फैल गया और टेम्परेचर 18 बिलियन फ़ारेनहाइट, लगभग 10 बिलियन डिग्री सेल्सियस का रहा होगा। 4 लाख सालों के बाद ये जो बिग बैंग है ये पूरा यूनिवर्स लगभग 10 मिलियन लाइट ईयर्स में फैल गया और टेम्परेचर लगभग 5500 फ़ारेनहाइट के आसपास आ गया। इस पूरे टाइम ड्यूरेशन में जो स्पेस था इसमें एक smooth soup high energy particles का फैल गया। रेडिएशन, हाइड्रोजन, हीलियम, ये सब यूनिवर्स में फैलते चले गए और इसके रिजल्टेंट बहुत सारी गैलेक्सीज बनी, स्टार्स बने, प्लैनेट्स बने, नेबुलाज बने।
ब्लैक होल्स बने। ये पूरी प्रक्रिया चली है। अब जो ये डेवलपमेंट हुआ है, अगर आप इसे यहां पे देखना चाहेंगे तो जब बिग बैंग हुआ तो बिल्कुल हॉट प्लाज्मा था, इसके बाद ये बिल्कुल ब्लैक मैटर के तौर पे फैल गया। जब वहां कुछ भी नहीं था, केवल ब्लैक मैटर था, तो इसे कहा जाता है डार्क एज। हम इसे स्टडी, स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं through the James Webb telescope. उसके बाद पहली लाइट इमर्ज होती है, यहाँ पे कुछ लाइट्स इमर्ज होती हैं और फिर ये गैलेक्सीज बनती हैं, स्टार्स बनते हैं, ये सब टुडे का मामला यहाँ पे है। तो अब इसे डार्क एज को स्टडी करने के लिए हमें पहली लाइट को स्टडी करना होगा, क्योंकि लाइट के अलावा तो हमको स्टडी कर भी नहीं पाएंगे ना डार्क एज को। तो हमें यहाँ पे पहुंच के इसे स्टडी करना है ताकि हम इस डार्क एज की जानकारी लगा सकें। ये पूरा मामला है इस जेम्स वेब टेलीस्कोप का और यूनिवर्स के डार्क एज का। इसके जरिए हम फर्स्ट लाइट को स्टडी करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन है 2018 के प्रीलिम्स का। लाइट ग्रेविटी से अफेक्ट होती है, यूनिवर्स लगातार एक्सपेंड कर रहा है, मैटर जो है वो स्पेस टाइम को रैप करके रखता है। कौन सा सही है कौन सा गलत है? तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। थियरी ऑफ रिलेटिविटी जो अल्बर्ट आइंस्टीन की है उसके according. So D is the answer. हमारा next article perovskite solar cell के बारे में है। साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में को-डोपेंट आइडेंटिफाई किया है, जिसके माध्यम से हम कुछ जो मेटल ऑक्साइड्स हैं उनकी परफॉर्मेंस को और बेटर कर सकते हैं, जैसे Z N O, I N two O three और एस एन ओ टू, और इसकी मदद से हम और अच्छी क्वालिटी के सोलर पैनल्स बना सकते हैं। अभी को-डोपेंट क्या होता है, डोपेंट क्या होता है? डोपेंट कोई भी ऐसा सब्सटेंस होता है जो किसी भी बहुत ही प्योर मटेरियल में मिला के उसे इंप्योर बनाया जाता है। इंप्योर बनाने का मतलब होता है कि उसकी इफिशियंसी को थोड़ा और बेटर कर लें। इसी उद्देश्य से किसी भी चीज में इंप्योरिटी मिलाई जाती है, उसे स्टेबल करने के लिए, उसके कैरेक्टर को बदलने के लिए। जैसे प्योर गोल्ड है तो आप उससे बहुत अच्छा ऑर्नामेंट नहीं बना पाएंगे, इसलिए कुछ थोड़ी बहुत इंप्योरिटी मिक्स की जाती है। ऐसे कई सारे जो मेटल्स होते हैं उसमें इंप्योरिटी मिलाई जाती है, उसे ही डोपेंट कहा जाता है। सिलिकॉन आपको पता होना चाहिए कि बहुत ही कॉमन सेमीकंडक्टर है जिसकी मदद से हम सोलर सेल्स बनाते हैं, लेकिन ये महंगा है, आसानी से मिलता नहीं और इसकी इफिशियंसी भी कम है। काफी लंबे समय से हम कोई ऐसी चीज खोज रहे हैं जिससे हम सोलर पैनल्स की इफिशियंसी को और बढ़ा सकें, और इस दिशा में पेरोवस्काइट्स एक अच्छा ऑप्शन मिल सकता है। ये क्रिस्टलाइन मैटर होता है, मेटल होता है जो सिलिकॉन को रिप्लेस कर सकता है, एक ऐसा मटेरियल जो क्रिस्टल्स के फॉर्म में है जिसका इस्तेमाल हम सोलर पैनल्स में कर सकते हैं। पेरोवस्काइट सोलर सेल में एक पेरोवस्काइट की लेयर होती है, उसके ऊपर लाइट एब्जॉर्बर लगे होते हैं और इसकी ऊपर नीचे दोनों तरफ लेयर्स होती हैं। एक लेयर होती है ईटीएल की, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट लेयर, उसके अलावा यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट कंडक्टिंग ग्लास भी होता है और एक होल ट्रांसपोर्ट लेयर होता है नीचे। आप इसे इमेज में देखिए तो और समझ में आ जाएगा। ये पेरोवस्काइट की लेयर है, इसके ऊपर यहां पर आपको ये इलेक्ट्रॉन कंडक्टर दिख रहा है, नीचे ये होल कंडक्टर है जो हमने अभी देखा, इसके ऊपर एक ग्लास लगाया जाता है। तो ऐसा एक स्ट्रक्चर तैयार करते हैं सोलर पैनल के लिए। ये बहुत ही ज्यादा इफिशियंट होता है और इसमें काफी ज्यादा रिसर्चेस भी चल रही हैं। तो डोपिंग का मतलब मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे हम very small amount of certain foreign atoms add कर देते हैं किसी भी मेटल में, ताकि उसकी इफिशियंसी को एनहेंस कर सकें, उसकी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी को हम चेंज कर सकें। तो ये तो मामला हो गया पेरोवस्काइट सोलर सेल के बारे में।
सर्वेवैक के बारे में है। सर्वेवैक ये एक वैक्सीन है जिसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाया है और अभी हाल ही में इसे मार्केट ऑथराइजेशन मिल गया है drugs controller general of India के द्वारा। सर्विकल कैंसर एक बहुत ही ज़्यादा फैलने वाला या जो बहुत ही ज़्यादा देखा जाने वाला सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है। ये एक ऐसा कैंसर है जो सर्विक्स की सेल्स में होता है, इसे प्रभावित करता है। सर्विक्स वुमेन बॉडी का वो पार्ट होता है, लोअर पार्ट होता है, जो यूट्रस को वजीना से कनेक्ट करता है। यहाँ पे देखिए, ये यूट्रस का हिस्सा है, ये वजाइना का पार्ट है और ये जो हिस्सा है इसे ही सर्विक्स कहा जाता है। जब यहाँ की सेल्स में कैंसर हो जाता है तो इसे सर्विकल कैंसर कहा जाता है। ऐसे कैंसर को ट्रीट करने के लिए ही, या ये कैंसर ना हो इसके लिए सर्वेवैक बनाया गया है। ये अक्सर लॉन्ग टर्म इन्फेक्शंस जो होते हैं एचपीवी के, उनके चलते इस प्रकार का कैंसर हो जाता है। एचपीवी का मतलब ह्यूमन पैपिलोमा वायरस से है। महिलाओं में कैंसर से जो डेथ होती है उनकी रिप्रोडक्टिव एज में 15 से 44 साल की उम्र में, उसमें दूसरा सबसे बड़ा कॉज ये सर्विकल कैंसर है। आपसे सवाल पूछता हूं, आप बताइए पहला किस प्रकार का कैंसर है जो सबसे ज़्यादा डेथ्स कॉज करता है वुमेन के लिए? इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। सर्वेवैक के बारे में बात करते हैं। ये सर्विकल कैंसर के अगेंस्ट में वर्क करता है। इस वैक्सीन के अप्रूवल के बाद अब सरकार इसे बहुत ज़्यादा परचेज कर पाएगी स्पेशल प्राइस पे, और इसे 9 से 14 वर्ष की बच्चियों को दिया जा सकेगा ताकि सर्विकल कैंसर के खतरे को कम किया जा सके। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्लेटफॉर्म और प्लेटफॉर्म्स के बारे यानी कि पीओपी के बारे में है। देखिए, जो हमारा ई नैम है, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, इसे हाल ही में प्लेटफॉर्म और प्लेटफॉर्म्स के रूप में डेवलप कर दिया गया है। उसे इसी फॉर्म में लॉन्च किया गया। प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म्स मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसके भीतर ही कई सारे प्लेटफॉर्म हैं। आपको पता है कि ई नैम को लॉन्च किया गया था इस ऑब्जेक्टिव से कि एक किसान अपने प्रोडक्ट को किसी भी राज्य में बेच सकता हो, वहां पे अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इंश्योर करवा के, और पूरे देश से कोई भी उसका जो सामान है वो इलेक्ट्रॉनिकली खरीद सकता है। ई नैम का ये फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव था। इस प्लेटफॉर्म पे हमने कई सारी और सर्विसेज को इंटीग्रेट कर दिया, जैसे कि लॉजिस्टिक सर्विस प्रोवाइडर उसी प्लेटफॉर्म पे आ गए, क्वालिटी एश्योरेंस सर्विस प्रोवाइडर जो बताते हैं कि किसान की फसल की क्वालिटी क्या है, वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी देने वाले जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, और भी कई तरीके के सर्विस प्रोवाइड करने वाले लोग जैसे कि e commerce, international agri business platform, barter system, private market platform, ये सभी लोग नैम पर ही आ गए हैं। तो नैम एक प्लेटफॉर्म है और इसके ऊपर कई सारे प्लेटफॉर्म आ गए हैं। इस तरीके से नैम प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म्स बन जाता है। इसके माध्यम से यूजर्स को मदद मिल जाती है कि वो कई सारी सर्विसेज को इसी प्लेटफॉर्म से एक्सेस कर सकते हैं। Farmers, farmer producer organisations, traders और बाकी के स्टेक होल्डर्स इस प्लेटफॉर्म सिस्टम का इस्तेमाल करके कई सारी सर्विसेज एक बार में एक्सेस कर पाएंगे। इससे फार्मर्स की डिजिटल एक्सेस बढ़ेगी, उन्हें काफ़ी आसानी हो जाएगी। देखिए, ई नैम पर 2017 में प्रश्न पूछा गया था कि इसका क्या एडवांटेज होगा। पहला स्टेट, स्टेटमेंट तो ये था कि ये एक ट्रेडिंग पोर्टल है एग्रीकल्चर कमोडिटी के लिए, और दूसरा ये था कि फार्मर्स नेशन वाइड मार्केट को एक्सेस कर सकते हैं। और सही जवाब सी था, दोनों ही करेक्ट थे।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जीनोमिक्स के बारे में है। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ का जो साइंस काउंसिल है, उन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज करते हुए ये कहा कि हमें ग्लोबल हेल्थ को बेटर करने के लिए जीनोमिक्स की स्टडी को एक्सेलरेट करना होगा और जो जीनोमिक Technology है उसे डेवलपिंग कंट्रीज तक पहुंचाना होगा। जीनोमिक्स क्या होता है? जीनोमिक्स स्टडी करने का एक तरीका है किसे? जीन्स के कंप्लीट सेट को। आपको पता होगा कि ह्यूमन बॉडी में होते हैं सेल्स, सेल्स के भीतर पाया जाता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के भीतर आपको मिलते हैं क्रोमोसोम्स और ह्यूमन बॉडी में 23 पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम्स के, यानी कि 46 क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स के भीतर आपको मिलते हैं जीन्स और ये जीन्स बने होते हैं डीएनए से। अगर ये जो सेल्स में डीएनए होते हैं, आप इनके कंप्लीट सेट को एक ऑर्गेनिज्म के लिए या एक इंसान के लिए तैयार कर लो कि हम इसको स्टडी करेंगे, तो जो कंप्लीट सेट आपने इस डीएनए का तैयार किया है किसी भी ह्यूमन बॉडी के लिए या फिर किसी अन्य ऑर्गेनिज्म के लिए, तो उसकी स्टडी को ही जीनोमिक्स कहा जाएगा। मतलब जो आप सेट तैयार करोगे उसे तो जीनोम कहेंगे ना, जो आप डीएनए का पूरा सीक्वेंस तैयार करोगे, सेट तैयार करोगे, उसे जीनोम कहेंगे और इस जीनोम की स्टडी को जीनोमिक्स कहा जाएगा। जीनोम इस एक प्रकार से ऑर्गेनिज्म का कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए होता है, जो मैंने आपको बात की उसकी स्टडी जीनोमिक्स है। जो जीन्स का ये पूरा स्ट्रक्चर हम तैयार कर लेते हैं, इससे हमें किसी ह्यूमन बॉडी में या किसी अन्य ऑर्गेनिज्म को स्टडी करने में मदद मिलती है। जीनोमिक Technology को हमें एक्सेलरेट करना होगा लो और मिडिल इनकम कंट्रीज के लिए भी, ताकि हम अलग प्रकार से स्टडीज कर सकें। इससे हमें बीमारियों से लड़ने में मदद मिलेगी और हम ऑर्गेनिजम्स को अच्छी तरीके से समझ भी पाएंगे। हमें मदद देनी होगी फाइनेंशियली, लेबोरेटरी इंफ्रास्ट्रक्चर, मटीरियल और हाईली ट्रेंड पर्सनल। इंडिया ने क्या कदम उठाए हैं जीनोमिक्स के लिए? Genome India department of biotech के तहत काम कर रहा है। यहाँ पर हम जेनेटिक वेरिएशन जो इंडियंस में है उसका पूरा स्टडी तैयार कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। फर्दर इंडीजेन प्रोग्राम CSIR के इनिशिएटिव है, हम जीनोम सीक्वेंसिंग को तैयार कर रहे हैं इंडिया की पॉपुलेशन के लिए। और इंसाकॉग है, यहाँ पर हम सार्स कोव टू की जीनोमिक्स के एक कंसोर्टियम में उनकी जीनोम की सीक्वेंसिंग करके स्टडी कर रहे हैं कि उनके क्या वेरिएंट हैं, कितने खतरनाक हो सकते हैं। So that was all about genomics. तो अब यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो फास्ट रेडियो बर्स्ट के बारे में है। अभी हाल ही में हमें कुछ रेडियो सिग्नल्स मिले हैं जो काफ़ी स्ट्रेंज हैं, जिसे हम फास्ट रेडियो बर्स्ट कह रहे हैं। इसे किसी ऐसी गैलेक्सी से डिटेक्ट किया गया है जो अर्थ से हो सकता है बिलियंस ऑफ लाइट ईयर दूर हो, ऐसा स्टडी में पाया गया है। देखिए रेडियो बर्स्ट क्या होते हैं। जब भी कोई एस्ट्रोनॉमिकल फिनोमेना होता है, मान लीजिए कोई ब्लैक होल आपस में टकरा गया, कोई न्यूट्रॉन स्टार जो है उसमें कुछ एक्टिविटी हुई, तो उसके बाद बहुत तेजी से रेडियो बर्स्ट क्रिएट होता है और उसके सिग्नल्स हम अपने यहाँ डिटेक्ट करते हैं। For the first time FRB को 2007 में डिटेक्ट किया गया। ये बहुत कम समय के लिए आते हैं तो हम इनका ओरिजिन ट्रेस नहीं कर पाते हैं। ये बहुत ही ब्राइट होते हैं और बहुत कम समय में आकर बिल्कुल से खत्म हो जाते हैं। ये किसी ऐसे एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट की वजह से होते हैं, ऑब्जेक्ट की वजह से होते हैं जिनमें मैग्नेटिक फील्ड में चेंज आया हो और उसकी वजह से रेडियो वेव्स निकली हों। मिली सेकेंड स्केल पर हम इन्हें डिटेक्ट कर पाते हैं। अभी हाल ही में जो डिटेक्ट किया गया है, जो एक्सरे पोर्शन है सिमुलेशन बर्स्ट का, उसे डिटेक्ट किया गया एक सैटेलाइट के द्वारा। फर्दर नासा का जो विंड मिशन है उसमें भी इसे डिटेक्ट किया गया। नासा फंडेड जो प्रोजेक्ट है जिसे स्टेयर टू नाम दिया गया है, transient astronomical radio emission two, उसने भी इस रेडियो बर्स्ट को डिटेक्ट किया। 2008 में कैनेडियन ऑब्जर्वेटरी जो है उन्होंने फॉर द फर्स्ट टाइम कुछ पैटर्न में रेडियो वेव्स या रेडियो बर्स्ट जो हैं उनको डिटेक्ट किया। उन्होंने कहा कि ऐसा हो सकता है कि ये किसी एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट की वजह से ना आ रहे हों, बल्कि ये किसी एलियन सिविलाइजेशन से आ रहे हों जिन्हें किसी वजह से भेजा जा रहा हो, क्योंकि इनमें एक पैटर्न है, ये पैटर्न किसी रैंडम इवेंट से नहीं हो सकता। तो इसीलिए जो एफआरबी को लेकर ये थियरी है कि ब्लैक होल के कोलिजन से या न्यूट्रॉन स्टार से ये निकल रहे हैं, उस पर अक्सर विवाद रहता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल वॉर्म होल्स के बारे में है। इस संबंध में एक आर्टिकल आया था, इसी रेफरेंस में ये आर्टिकल यहाँ पर हमारे सामने है। जो वॉर्म होल की थियरी है ये, ये मान लेती है कि एक थ्योरेटिकल पैसेज है जिसके माध्यम से आप स्पेस टाइम में ट्रेवल कर सकते हैं, और ये एक शॉर्टकट की तरह वर्क करता है जिसमें आप यूनिवर्स में एक बहुत ही लंबी जर्नी को बहुत जल्दी पूरा कर सकते हैं, इवन लाइट की स्पीड से भी तेजी से। वॉर्म होल्स क्या होते हैं? आपने ये मूवी जरूर देखी होगी, डॉक्टर स्ट्रेंज। अगर आप मार्वल की मूवी देखना पसंद करते हैं तो यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज अपने हाथों को घुमाते हैं और एक वॉर्म होल क्रिएट हो जाता है। वो उसमें एंटर करते हैं और वो किसी और स्पेस में पहुंच जाते हैं, किसी और लोकेशन पे पहुंच जाते हैं। ये मूवी अगर आपने देखी है तो ये इंसिडेंट बहुत ही आम है इस मूवी में। वॉर्म होल्स देखिए, ये एक थ्योरेटिकल फिनोमेना है, अभी तक इसको लेकर हमारे पास कोई भी प्रूफ नहीं है। For the first time worm holes का जिक्र 1916 में किया गया, इनकी थियरी डेवलप की गई, हालांकि तब इसे ऑब्वियसली वॉर्म होल नहीं कहा जाता था। ब्लैक होल्स की तरह ही आइंस्टीन की थ्योरी ऑफ ग्रेविटी में भी इसे प्रेडिक्ट किया गया। वॉर्म होल्स को भी प्रेडिक्ट किया गया, लेकिन अभी तक उनके बारे में हमें कुछ खास समझ में नहीं आया है। हालांकि ब्लैक होल्स की तो हमने पिक्चर्स भी ले ली। 1916 में for the first time Ludwig Flamm ने इसे डिस्कवर किया कि ये एग्जिस्ट करते हैं। ध्यान दीजिएगा, थियोरेटिकली ये एग्जिस्ट करते हैं, इसकी बात की गई 1916 में। लुडविग फ्लैम ने 1916 में दी गई अपनी थियरी में व्हाइट होल का जिक्र किया, जो ब्लैक होल का रिवर्सल है, यानी कि उल्टा है। ध्यान दीजिएगा कि पहले माना जाता था कि जो पूरा यूनिवर्स है वो एक बहुत ही सख्त शीट की तरह है, इसी पर स्टार्स एंड प्लैनेट्स हैं। अगर इन्हें हटा भी दिया जाए तो यूनिवर्स की इस शीट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आइंस्टीन ने अपनी थियरी में इसे गलत बताया। उन्होंने कहा कि जो यूनिवर्स है वो एक फ्लेक्सिबल शीट की तरह है, जिसमें जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं या घटनाएं हैं वो इस शीट पे जो मटीरियल है जिसे हम ब्लैक मैटर कहते हैं उस पर प्रभाव डालता है। जैसे कि अगर यहाँ पर हम अर्थ को रख देते हैं तो ये इस टाइम स्पेस में एक बेंड क्रिएट कर देगा और ये जो बेंड है ये एक ग्रेविटेशनल पुल क्रिएट करेगा। बाद में 1916 में ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट भी किया गया। उन्होंने अपनी थियरी में ब्लैक होल्स को भी हाइपोथेसाइज किया, जिसमें कोई भी चीज पास नहीं कर सकती, इवन लाइट भी नहीं, और सारी चीजें एक पॉइंट पे जाके कॉन्सेंट्रेट हो जाती हैं ब्लैक होल में, जिसे सिंगुलैरिटी कहा गया। जब व्हाइट होल का जिक्र किया गया यहाँ पे ब्लैक होल के साथ, तो इसे इसके रिवर्सल के तौर पे देखा गया। ब्लैक होल के बारे में आपने काफी कुछ पढ़ा और जाना होगा। ब्लैक होल एक ऐसा एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट होता है जिसकी ग्रेविटी बहुत ही ज्यादा होती है, उसके आसपास जो भी चीज आती है वो उसे अपने आप में समेट ले लेता है। इवन लाइट भी उसको पास नहीं कर सकती, इसीलिए ब्लैक होल को हम नहीं देख पाते, बल्कि उसके आसपास जो लाइट उसके भीतर जा रही होती है उसी के स्ट्रक्चर से हम ब्लैक होल को समझ पाते हैं। व्हाइट होल को ब्लैक होल का उल्टा कहा गया, मतलब ब्लैक होल चीजों को अपनी ओर खींचता है, जबकि व्हाइट होल किसी भी चीज को अपने से बाहर ढकेल देता है। जब ब्लैक होल और व्हाइट होल आपस में कनेक्ट होते हैं तो बीच में उन्हें कनेक्ट करने वाला जो एक ऑब्जेक्ट होता है दैट इज वॉर्म होल्स, ये इन दोनों को कनेक्ट करता है। और जब वॉर्म होल ब्लैक होल और व्हाइट होल को कनेक्ट कर देता है तो आप टाइम ट्रेवल कर सकते हैं और स्पेस में बहुत दूरी तय कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे वर्क करता है कि यहां पर आपने देखा कि ये जो पूरा स्पेस है ये एक शीट की तरह नहीं है, बल्कि ये बेंड है। और ये जो बेंड है इसमें अगर आपको इस पॉइंट से इस पॉइंट पर आना है तो हो सकता है थाउजेंड्स ऑफ ईयर लग जाएं अगर आप लाइट की स्पीड से ट्रेवल करें तब भी। लेकिन अगर यहां पर एक ब्लैक होल हो जो चीजों को अपनी ओर खींचता हो और यहां पर एक व्हाइट होल हो और बीच में ये जो आपको टनल शेप दिख रहा है ये एक वॉर्म होल है या वॉर्म होल का थ्रोट है। यहां से जब आप कोई चीज इसमें एंटर करवाते हैं, सपोज करते हैं कोई स्पेसक्राफ्ट, तो ये ब्लैक होल इसे खींच लेता है, जबकि व्हाइट होल जब इसे वॉर्म होल से होते हुए ये व्हाइट होल के पास जाएगा तो व्हाइट होल इसे वापस से बाहर ढकेल देगा। तो अचानक से ये इतनी बड़ी एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस आप कुछ ही समय में पूरी कर लेंगे बाय दिस वॉर्म होल। तो इससे टाइम ट्रेवल आसान हो जाएगा और स्पेस में लंबी दूरी तय की जा सकेगी। ये महज एक थियरी है, हो सकता है आने वाले समय में इसे सही साबित कर दिया जाए और हम इस तरीके से कुछ टाइम ट्रेवल की घटनाएं जो हैं उन्हें देख भी पाएं। ये तो मामला हो गया वॉर्म होल्स का। व्हाइट होल के बारे में मे भी आपको ना पता हो, ब्लैक होल के बारे में आप जानते रहे हों। तो स्पेस टाइम को कनेक्ट करते हैं ये black hole and white hole एक कंडुइट के जरिए, एक नलिका के जरिए। 1935 में आइंस्टीन और एक फिजिसिस्ट नाथन रोजन ने भी इसे एक थ्योरी के रूप में एलेबोरेट किया। उन्होंने कहा कि ब्लैक होल और व्हाइट होल्स आपस में एक ब्रिज से कनेक्ट हो जाते हैं, जिससे स्पेस टाइम का जो गैप है वो फिल हो जाता है, जैसे मैंने आपको एक बेंड कर्व में दिखाया। ये ब्रिजेस स्पेस टाइम के दो डिफरेंट लोकेशंस को, दो डिफरेंट पॉइंट्स को कनेक्ट कर देते हैं। इससे टाइम और डिस्टेंस का गैप बहुत कम हो जाता है और टाइम ट्रेवल किया जा सकता है। इस पूरे शॉर्टकट को आइंस्टीन रोजन ब्रिजेस या फिर वॉर्म होल कहा गया। हालांकि वॉर्म होल्स प्रेजेंट हैं या नहीं हैं, इसे अभी तक एस्ट्रोनॉमिकली प्रूव नहीं किया जा सका है, ये महज थ्योरीज में है। लेकिन थियरी ऑफ रिलेटिविटी में कही गई ज्यादातर बातें एक एक करके सच साबित होती जा रही हैं। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि वॉर्म होल्स का होना भी आने वाले समय में हमारे सामने आ जाए। यहां पर एक क्वेश्चन है, दो जाइंट ब्लैक होल्स के मर्जर को billions of light years away देखा गया, क्या सिग्निफिकेंस है इस स्टडी की? 2019 में यह प्रश्न पूछा गया, इसका सही जवाब था बी, हमने ग्रेविटेशनल वेव्स को इसके जरिए डिटेक्ट किया। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एन्यूरिज्म के बारे में है। एन्यूरिज्म एक्टर एमिलिया क्लार्क, जिन्हें अगर आपने गेम ऑफ थ्रोन्स देखा है तो आपने ड्रैगन क्वीन को देखा होगा, ये एमिलिया क्लार्क हैं। इन्हीं के रेफरेंस में ये बीमारी अभी न्यूज़ में आई है। इन्होंने अभी जानकारी दी कि ये परेशान हैं एन्यूरिज्म से, ब्रेन एन्यूरिज्म, जिससे ऑर्गन्स को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, उसमें डैमेज क्रिएट होता है। एन्यूरिज्म क्या होता है? एन्यूरिज्म में आर्टरीज और वीन्स जो ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाते हैं उनमें स्वेलिंग आ जाती है। उनकी वॉल्स वीक होने की वजह से उनमें स्वेलिंग कुछ ऐसे आ जाती है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये ब्लड जा रहा है और ये वॉल यहाँ पे वीक है, तो ये ब्लड यहाँ पर स्ट्रेस की वजह से फैलना शुरू हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे एक बबल क्रिएट हो जाएगा और जो कंडीशन होती है इसे ही एन्यूरिज्म कहा जाता है। ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया। ये अक्सर एओर्टा में देखा जाता है। जो एओर्टा है वो मेन आर्टरी होती है जो ब्लड से, हार्ट से ब्लड को बॉडी के अन्य पार्ट्स में लेके जाती है, नीज में, ब्रेन्स में, इंटेस्टाइन में। तो अगर ब्रेन्स में ये प्रॉब्लम आ रही है तो उसे ब्रेन एन्यूरिज्म आप बोल सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि जो बबल्स होते हैं ये फट जाते हैं और अगर इन बबल्स के फटने के बाद ये ब्लीडिंग बाहर आने लग जाती है, इसे इंटरनल ब्लीडिंग कहा जाता है। तो ये इंटरनल ब्लीडिंग जब शुरू हो जाती है तो सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, उससे स्ट्रोक्स आने का खतरा होता है अगर ये ब्रेन में है तो। जो ब्लड वेसल्स ब्रेन की होती हैं और हार्ट की होती हैं उनमें अक्सर ये एन्यूरिज्म की प्रॉब्लम देखी जाती है। जो स्वेलिंग होती है वो दो तरीके की हो सकती है, एक तो पूरी ब्लड वेसल ही स्वेल कर जाए और दूसरा एक हिस्सा स्वेल कर जाए, एक साइड कमजोर हो जाए। इसके फंडामेंटल कॉजेज क्या हो सकते हैं? स्मोकिंग, उम्र का बढ़ना, high cholesterol, obesity, hypertension, tissues का डिसऑर्डर, या कई बार प्रेगनेंसी की कंडीशन में भी एन्यूरिज्म हो जाता है। ट्रीटमेंट में क्या होता है? ट्रीटमेंट में फ्लो डाइवर्जन स्टेंट एक बहुत ही कॉमन तरीका है। जैसे कि देखिए ये स्वेलिंग इसलिए होगी because blood यहाँ से इधर एंटर करता रहेगा, ठीक है, तो ये स्वेलिंग बढ़ती रहेगी और बाद में इस स्वेलिंग के फटने का भी खतरा रहेगा, तो यहाँ पे एक स्टेंट डाल दिया जाता है। तो ये स्टेंट इस फ्लड को डाइवर्ट कर देता है, अब ब्लड सीधा इधर जाएगा और उसे यहाँ जाने से हम रोक देंगे, धीमे धीमे ये प्रॉब्लम क्योर हो जाएगी। तो स्टेंट का इस्तेमाल इन जनरल किया जाता है इसे क्योर करने के लिए। सिलेंड्रिकल मेटेलिक मेश स्टेंट होता है, ब्लड फ्लो को डाइवर्ट कर देता है। ये ऐसा तभी किया जाता है जब रैप्चर ना हुआ हो, ये जो स्वेलन ग्लैंड्स हैं वो फटे ना हो। तो फ्लो डाइवर्जन यूजुअली जो बड़े एन्यूरिज्म्स होते हैं उन्हें ट्रीट करने के लिए किया जाता है। बाकी देखिए लाइफस्टाइल में चेंज करना होगा, स्मोकिंग छोड़ दीजिए, बैलेंस डाइट लीजिए, हेल्दी बॉडी वेट रखिए, तो धीमे धीमे ऐसी प्रॉब्लम्स कंट्रोल हो जाती हैं। ठीक है। First article lumpy skin disease के बारे में है। लगभग 1000 कैटल्स में, जिसमें स्पेसिफिकली काउज एंड बफेलोज शामिल रहे, उनकी गुजरात में मौत हो गई लंपी स्किन डिसीज़ की वजह से। इसमें मवेशियों के में होता क्या है कि उनके शरीर के ऊपर कुछ नोड्यूल्स यानी कि गांठें आने लग जाती हैं। इसके अलावा बुखार भी होने लग जाता है, वो अच्छे से खाना नहीं खा पाते हैं। ये डिसीज़ कई बार मवेशियों में बहुत कॉमन हो जाती है। इसे शॉर्ट में एलएसडी कहा जाता है। वायरल डिसीज़ है, वायरस से होती है। यहाँ पर देखिए जो कैटल्स होती हैं या वाटर बफेलो, ये इससे प्रभावित होती हैं। जो वायरस ये कॉज करता है उसे कहा जाता है पॉक्स वायरस या पॉक्स वायरस एलएसडी वायरस।
ये मॉस्किटोज, फ्लाइज, लाइस यानी कि जूं और वैस्प, इनके द्वारा कैरी किया जाता है। अगर ये कैटल्स के कांटेक्ट में आते हैं तो ये कैटल्स को ग्रसित कर देते हैं। फर्दर कंटेमिनेटेड फूड या वाटर से भी ये कैटल्स में फैल सकते हैं। सिम्टम्स बहुत ही साधारण हैं। मवेशियों को बुखार आना, डिप्रेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स दिखना, उनके शरीर के ऊपर कई सारी गांठें यानी कि नोड्यूल्स का दिखना, दूध का प्रोडक्शन कम हो जाना, अगर जो मवेशी है वो प्रेग्नेंट है तो उनके बच्चे का अबॉर्शन हो जाना, वो अच्छे से खा ना पाएँ और कई बार उनकी मौत भी हो जाती है। प्रिवेंशन की बात करें तो जानवरों को अलग थलग रखा जाता है क्योंकि ये एक जानवर से दूसरे जानवर में फैल सकता है। उन्हें वैक्सीन दी जाती है इसके लिए। कई बार स्लॉटर कैंपेन चलाए जाते हैं, मवेशियों को मार दिया जाता है जो प्रभावित होते हैं, हालांकि ये एक एक्सट्रीम केस बन जाता है और कुछ मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज ऑप्ट की जाती हैं। इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल किया जाता है ताकि वो मॉस्किटोज, फ्लाइज एंड लाइस जो इसे फैलाते हैं उन्हें रोका जा सके। स्पेसिफिकली अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो कोई ट्रीटमेंट तो होता नहीं है। होने से पहले आप रोक सकते हो तो रोक लो, एक बार हो गया तो फिर कोई ट्रीटमेंट नहीं हो पाता है। जो सिम्टम्स होते हैं उन्हें ही क्योर किया जाता है। अगर सेकेंडरी इन्फेक्शन हो गया स्किन में तो फिर वहाँ पे नॉन स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लेमेटरीज का इस्तेमाल किया जाता है और एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है जहाँ भी ज़रूरी हो। तो ये तो लंपी स्किन डिसीज़ के बारे में जानकारी हो गई। हमारा next article and treat technology के बारे में है। बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि बीएमसी ने एक in situ treatment of sewage तैयार किया है, जिसमें हम स्लज और सीवेज को वैसे ही ट्रीट कर लेंगे इन सीटू। देखिए दो तरीके का ट्रीटमेंट हो सकता है। आपने बहुत सारे ट्रीटमेंट प्लांट देखे होंगे ना, बहुत बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं जिसमें गंदा पानी जाएगा, उसे हम प्रोसेस करके ट्रीट करेंगे, साफ करेंगे और गंदगी बाहर निकाल देंगे। वो ट्रीटमेंट प्लांट बनाने के लिए आपको अलग से जगह चाहिए होती है। जो इन सीटू ट्रीटमेंट की प्लानिंग चल रही है, इसमें ये जो सीवेज की पाइपलाइंस होती है ना, हम इनके भीतर ही पानी को ट्रीट कर देंगे, अलग से कोई इंफ्रा नहीं लगाना पड़ेगा, अलग से कोई जमीन हमें नहीं चाहिए होगी। ये सेवन स्टेज का पूरा प्रोसेस होगा जिसके जरिए हम प्रॉपर तरीके से पानी को साफ कर देंगे विद इन पाइप। कैसे होगा? सात स्टेज कौन से हैं? पहला स्टेज होगा जिसमें हम स्क्रीनिंग करेंगे। आपने देखा होगा पानी पे कई सारा कचरा तैरता रहता है, जैसे cups, paper dishes, polythene bags, sanitary napkins या लकड़ी, प्लास्टिक। हम कोशिश करेंगे कि पहले तो हम इन्हें ही छांट लें। इन्हें छांटने का तरीका बिल्कुल सिंपल सा होता है, आप एक नेट लगा दो, नेट लगा दोगे ये इकट्ठा हो जाएंगे, पानी में जा ही नहीं पाएंगे, तो आप इन्हें निकाल दो बाहर। तो पहले लेवल पे तो हम स्क्रीनिंग करते हैं, तैरते हुए कचरे को निकाल लेंगे। दूसरे स्टेज पे सिल्ट ट्रैप लगाए जाते हैं। सिल्ट ट्रैप ये है कि जो पाइप है ना, पाइप पे आप ऐसे ऐसे थोड़े थोड़े बैरियर लगा दो, तो इस बैरियर के साथ जब पानी बहेगा तो पानी तो बह जाएगा, लेकिन जो मिट्टी है, सिल्ट है, वो यहाँ पे ट्रैप हो जाएगा। अब आप यहाँ से जो सिल्ट है आप उसको निकाल लो। उसके बाद जो तीन बाकी के स्टेज होंगे उन्हें बायोजोन कहा जाएगा। बायोजोन में हम कोकोनट फाइबर के कर्टन्स लगा देंगे। ये जो कर्टन्स होंगे इनमें से पानी छन के निकल जाएगा और बाकी के जो ऑर्गेनिक मैटर हैं वो यहाँ पे फंस जाएंगे और बाद में इन्हें यहाँ से छांट के निकाल दिया जाएगा। जो छठा स्टेज होगा वहां पर जो पानी जाएगा ना वो एक जगह पे इकट्ठा हो जाएगा, उसके ऊपर हम कुछ एक्वेटिक वेजिटेशन लगा देंगे जो ऐसे तैरता रहेगा। अभी जो वेजिटेशन है ये अपने न्यूट्रिशंस कहाँ से लेगा? इसी गंदे पानी में से लेगा। तो जो इसमें ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं उन्हें ये पौधे खींच लेंगे, सोख लेंगे, तो कुछ पानी तो ये साफ कर देंगे। और फिर होगा फाइनल स्टेज जहां पे सोडियम हाइपोक्लोराइट का इस्तेमाल किया जाएगा और पानी में से बैक्टीरिया हटा दिया जाएगा। तो ये सात स्टेज होंगे और इसके लिए हम कोई अलग से ट्रीटमेंट प्लांट नहीं बनाएंगे, बल्कि विद इन जो सीवेज कनाल्स होती हैं उनमें ही इस पानी को साफ कर दिया जाएगा। तो ये नेचुरल और इन्वायरमेंटली फ्रेंडली मैकेनिज्म है जिसमें नाला के भीतर ही पानी साफ हो जाएगा, कोई एडिशनल स्पेस चाहिए नहीं हमें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कॉलरा के बारे में है। रिसर्चर्स ने अभी ये आइडेंटिफाई किया है कि जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है कॉलरा कॉजिंग बैक्टीरिया में वो डिक्लाइन कर रहा है, and that is the reason कि कॉलरा न्यूज में आया। एक लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शियस डिसीज है, कई बार तो जान को खतरा हो जाता है। एक एक्यूट बीमारी है, डायरिया के सिम्टम्स इसमें आ जाते हैं, इंटेस्टाइन इससे प्रभावित होता है, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है। और ये इन्फेक्शन कौन करता है? बैक्टीरियम विब्रियो कॉलेराई, ये इस बैक्टीरिया का नाम है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो इन्फेक्शन है वो इन जनरल माइल्ड होता है, सिम्टम्स कुछ खास आते नहीं है, लेकिन कई बार ये बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाता है। सिम्टम्स में डायरिया हो सकती है, वॉमिटिंग हो सकती है, लेग क्रैम्प्स हो सकते हैं, पैर वगैरह में दर्द शुरू हो जाता है। किसी व्यक्ति को जब कॉलरा होता है तो ऐसा कई बार खराब पानी पीने की वजह से हो जाता है या कंटेमिनेटेड खाना खाने से हो जाता है, जिसे कॉलरा के बैक्टीरिया ने कंटेमिनेट कर दिया हो। डिसीज़ काफ़ी तेज़ी से फैलती है अगर जो सीवेज को सही तरीके से ट्रीट ना किया गया हो या ड्रिंकिंग वाटर में दिक्कत आ जाए तो। अभी तरीके, अभी देखिए तीन प्रकार की वैक्सीन्स अवेलेबल हैं, डब्ल्यू एच ओ ने जिन्हें अप्रूव किया है, जिसमें है डुकोरल, सैंक्चॉल और यूविकॉल प्लस। ये तीन वैक्सीन्स हैं। तीनों वैक्सीन्स के दो दो डोज लेने होते हैं अगर हम चाहते हैं कि अच्छे से काम करें तो। हमारा next article international space station के बारे में है। रशिया ने यह कहा है कि 2024 के बाद ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ देंगे। ठीक है, छोड़ दो, किसी को क्या पड़ी है। लेकिन देखिए दिक्कत तो है। क्या दिक्कत है अभी आप समझ जाओगे क्यों छोड़ रहा है ये। विवाद चल रहा है। देखिए यूक्रेन के वॉर के बाद कई तरीके के सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगाए गए हैं। रशिया ने ये धमकी पहले भी दी थी कि हम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन छोड़ देंगे अगर आप ऐसे करोगे तो। तो रशिया छोड़ दे, इसमें तो उसका नुकसान है ना। बाकी लोगों को क्या दिक्कत है इसमें? बाकी लोगों को भी दिक्कत है। आप समझोगे ऐसे कि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वो लो अर्थ ऑर्बिट में लोकेटेड है। इसे पांच देशों ने मिलकर बनाया, नासा, यूएसए, रॉस कॉस्मोस, ये एजेंसीज हैं रशिया की, जाक्सा जापान की, ईएसए यूरोप की और सीएसए कनाडा की, कैनेडियन स्पेस एजेंसी। ये 1998 से ही लोअर अर्थ ऑर्बिट में घूम रहा है और इसने हजारों एक्सपेरिमेंट आज तक किए हैं। ये कहा गया कि ये 2024 तक ऑपरेशनल रहेगा, उसके बाद इस एजिंग हो गई है, इसका टाइम खत्म होने वाला है। यूएसए ये चाहता है कि हम इससे 2030 तक काम लें।
और जब तक हम कोई नया स्पेस स्टेशन नहीं बना लेते। हालांकि रशिया ने ये कहा कि वो पहले ही छोड़ देंगे, ये 2030 तक रुकेंगे नहीं। 2024 में जब इसका एक फॉर्मल टेन्योर कंप्लीट होगा तो वो इसको छोड़ देंगे। इसके बैकग्राउंड में देखिए एक चीज़ और वर्क कर रही है। चाइना ने अपना स्पेस स्टेशन लगभग कंप्लीट करने की वो वर्ज पे आ गए हैं और चाइना और रशिया की बहुत अच्छी बन रही है, तो बहुत ही अतिशयोक्ति नहीं होगी कि कोई एग्रीमेंट हो जाए चाइना और रशिया के बीच में और रशिया जो है वो चाइना का स्पेस स्टेशन इस्तेमाल करना शुरू कर दे आईएसएस को छोड़ के। अब अगर आईएसएस को रशिया छोड़ता है तो इससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? देखिए, जो ये पूरा स्पेस स्टेशन है वो कुछ ऐसे बनाया गया है कि हर कंट्री एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। एग्जाम्पल के तौर पे कि यूएसए अगर इस स्पेस स्टेशन को पावर दे रहा है तो रशियन साइड से इसमें प्रपल्शन सिस्टम दिया जा रहा है, जिसकी वजह से ये ऑपरेट कर रहा है लोअर अर्थ ऑर्बिट में और जमीन पे गिर नहीं रहा है। अगर रशिया इससे विड्रॉ कर जाता है तो जो प्रपल्सिव कैपेबिलिटी है उसके लिए जो भी सेटअप है वो उसको छोड़ देगा। तो बाकी के जो चार देश हैं उनको इस बात को इंश्योर करना पड़ेगा ना कि जो प्रपल्शन सिस्टम है वो रन करता रहे, तो ये जिम्मेदारी उनके ऊपर आ जाएगी। तो हर देश की अपनी जिम्मेदारी है, अगर वो क्विट करेगा तो दिक्कत हो जाएगी। और इसीलिए रशिया ऐंठ में भी रहता है और धमकी भी देता रहता है कि हम छोड़ देंगे, और अभी तो उन्होंने बोल ही दिया है कि हम 2024 तक छोड़ देंगे इसको, फिर आप अपना देखना। हमारा next article mist submarine cable system के बारे में है। यहाँ पे सबमरीन का मतलब वो सबमरीन जो लड़ाई में इस्तेमाल होती है वो नहीं है, कोई भी ऐसी चीज जो समंदर के नीचे जाती है उसे सबमरीन कहा जा सकता है। तो ये केबल है, ऑप्टिकल फाइबर केबल, जिससे इंटरनेट का कनेक्शन दिया जाता है। अगर वो समंदर के नीचे से जा रहा है तो उसको भी सबमरीन केबल कहा जाएगा ना। तो जो एक्सपर्ट अप्रेजल कमेटी है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के तहत, उन्होंने ये बोला कि अगर आप ये केबल बिछाने वाले हो मिस्ट, तो आपको कोस्टल रेगुलेटरी जोन का क्लियरेंस चाहिए होगा, क्योंकि आप कोस्टल एरिया में से उसको गुजारोगे तो वहां का जो इकोसिस्टम है वो डिसरप्ट होगा। देखिए, ये जो मिस्ट है ये एक प्रपोज्ड ऑप्टिकल फाइबर केबल का नेटवर्क है जो म्यांमार, मलेशिया, इंडिया, सिंगापुर को कनेक्ट करेगा ऑप्टिकल फाइबर के केबल से। ये 8100 किलोमीटर लंबा होगा, कम्युनिकेशन नेटवर्क स्टैब्लिश करेगा। ये कनेक्ट करेगा म्यांमार, थाईलैंड, मलेशिया, सिंगापुर को इंडिया से। थाईलैंड हालांकि प्राइमा फेसिया नहीं कनेक्ट होगा, उसके बाद इसको कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ये सिक्योर, रिलायबल, रोबस्ट और अफोर्डेबल टेलीकॉम फैसिलिटी देगा, बहुत हाई क्वालिटी इंटरनेट सर्विसेज देगा। जो टुआस सिंगापुर में है उससे ये मुंबई जो इंडिया का है उसको कनेक्ट कर देगा। कई सारे फायदे होंगे इससे, टेलीकॉम कनेक्टिविटी इन पांच देशों के बीच में बढ़ जाएगी। मिनिमल फुटप्रिंट होगा, जिससे मुंबई के कोस्टल एनवायरनमेंट में बहुत सारे केबल्स आ जाते हैं, तो एक ही से कई सारे देश कनेक्ट हो जाएंगे, तो ये भी कम हो जाएगा। थर्डली कि वही स्टेक होल्डर्स के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट होता है कि बहुत सारे केबल्स को लैंड करवाना है चेन्नई के कोस्ट पे, वो प्रॉब्लम भी थोड़ी रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो फायदे हो गए।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.